Hello everyone, आज हम बात करेंगे Patent Act 1970 की एक टॉपिक की वह है Surrender of Patent कि Patent को आप अगर छोड़ना जाते हैं तो कैसे छोड़ेंगे, मतलब Patent को त्यागना है तो कैसे त्यागेंगे जिस चीज के लिए आपको Patent Grant हो गया है, अगर आप उसको Patent को छोड़ना जा रहे हैं तो वो क्या procedure है, कैसे छोड़ा जाता है, आज हम उसके बारे बात करेंगे इसकी जो बात करी हुई है, वो बात करी है Section 63 में Section 63 जो Patent Act का है, वो बताता है कि कैसे Surrender करना है कोई Patent को तो जो Patent ही है, जिसको Patent Grant हुआ था, वो एक application फाइल कर दे, controller को एक application फाइल कर दे कि भही मेरे कोई जो आपने Patent Grant किया है, मैं इसको Surrender करना चाता हूँ, मैं इसको छोड़ना चाता हूँ, त्यागना चाता हूँ, तो आप मुझे एक, यह application है, आप मेरी इसको सैफ्ट करें controller, जो उसके application मिलेगी, पेटेंटीगी, तो वो जो controller होगा, वो उस application को publish कर देगा, पब्लिश करने का मतलब यहाँ पर है, कि जो patent में रजिस्टर होता है, जो सबों को knowledge में होता है, कि किस की patent किसको मिला है, किस चीज का patent किसको मिल रहा है, तो उसमें उस register में जो है, जो publish कर कर देगा उस चीज को, कि यह जो patent था, इस patent के लिए surrender की application आईए, त्यागने की application आईए, patent द्वारा, तो आप सब जिन जिन को लगता है, कि यह काम का है हमारे या फिर हमारा interest है इसमें, तो वो सारी लोग इसमें देख सकते हैं, फिर इसमें आगे बात करी है, कि जो other interested persons हैं वो इनको यह inform भी करेगा, उस patent के लिए अगर कोई other persons हैं, जो interested हैं, जो controller है, उनको inform भी करेगा कि यह application आईए, इस patent के surrender के लिए, तो आपको अगर कोई problem नहीं हो, तो मैं surrender की जो है, आगे proceeding शुरू करूँ, surrender कर दूँ इसके patent को, और अगर वो लोग कहते हैं कि नहीं, इसक पेटेंट को surrender करवा कि एक नया patent आपसे issue करवा है, और वो हो सकता है, society के लिए harmful हो, या फिर कुछ public interest में नहीं हो, तो आप इस patent को, जो आपने patent है, इसको आप surrender नहीं करें, तो controller को जैसा लगेगा, वो controller, वो सारी बात जो interested person उसको बताएंगे, वो उस patent को बता देगा, कि यह सारी बात है, और फिर जैसा controller को लगेगा, in good faith, controller उस patent को surrender कर सकता है, तो कर देगा, और नहीं करना चाहेगा, तो नहीं करेगा, यह surrender करना है, कि उसको यह surrender करना है, यह नहीं करना है, यह section 63 में बता रखा है, surrender of patent, hope you like this video, thank you